Welcome back guys, स्वागत है आपका एक बार फिर से MSc maths क्लासेस के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों MSc maths प्रीवियस ईयर के लिए differential geometry and tensor analysis में आज अपन यूनिट सेकंड जो है उसकी शुरुआत करेंगे। अपन ने यूनिट फर्स्ट जो है उसको पढ़ लिया है। इसके अलावा यूनिट नंबर फोर्थ और यूनिट नंबर फिफ्थ जो है, जो टेंसर एनालिसिस से आती है, उनको भी कवर कर लिया है। यानी कि ओवरऑल हमने यहाँ पर तीन यूनिट यहाँ कंप्लीट कर ली है फाइव में से। आज अपन यहाँ पर चौथी यूनिट जो है वो कवर करेंगे और सिलेबस के अकॉर्डिंग ये सेकेंड यूनिट आपकी रहने वाली है। ओके, तो आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। हमारी जो पहली क्लास है उसमें आज अपन एक मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरम जो है यहाँ पर करने वाले हैं, जिसका नाम है म्यूसीमेरस थ्योरम, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रह चुकी है। आप अगर मैं विगत वर्षों की यहाँ पर बात करूँ तो 2011, 13, 15, 17 और 19 लगातार ये थ्योरम जो है हर बार आपसे पूछी जा रही है। ठीक है, तो बढ़ते हैं इसके स्टेटमेंट की तरफ, और स्टेटमेंट में कहता है कि if K and K N are the curvature of oblique and normal section through the some point tangent line and theta be the angle between them, then K N equal to K cos theta. ये आपसे यहाँ पर प्रूफ करवाने के लिए पूछा जाता है। तो आपको टाइम के मैनेजमेंट को देखते हुए मैंने यहाँ पर इस जो थ्योरम है इसमें सारा पार्ट, पार्ट जो वो थ्योरेटिकल पार्ट होता है इस थ्योरम का, तो इसमें समझाने वाली कोई बात नहीं थी। इसमें कौन कौन सी चीज़ें हमने काम में ली हैं और किस तरीके से अपन इसको वेल डिफाइन करेंगे वो यहाँ पर इसमें बताया गया है। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि जो कार्वेचर होता है ये क्या होता है और नॉर्मल सेक्शन जो है ये क्या होता है। तो चलते हैं अपन कार्वेचर और नॉर्मल सेक्शन की साइड।
तो यहाँ पे देखिए नॉर्मल सेक्शन जो वो क्या होता है, और यहाँ पे लिखा गया है कि 2012 और 2014। इसके अलावा भी ये जो है 15, 16, 17, मतलब इसकी डेफिनेशन जो है वो आपसे पूछी जाती है एग्जाम में, ठीक है। और अपन यहाँ पर एज ए डेफिनेशन को पढ़ रहे हैं। देखिए नॉर्मल सेक्शन जो वो क्या होता है, आपको एक डायग्राम यहाँ पर शो हो रहा होगा। इसमें क्या कहा गया है कि a plane drawn through a point P on the surface cuts the surface in a curve which is called normal section of the surface. ठीक है, ये क्या कहलाएगा, एक normal section of the surface कहलाएगा। If the plane contains the normal to the surface then curve is called normal section, otherwise the curve is called oblique section. यानी कि दो बातें यहाँ पर आपको बोल दी है, अगर इसका कंटेंट्स जो वो नॉर्मल नहीं होगा सरफेस के ऊपर, नॉर्मल होगा सरफेस के ऊपर, तब इस ये जो कर्व बनेगा इस कर्व को हम क्या बोलेंगे, नॉर्मल सेक्शन बोलेंगे। अदरवाइज नहीं बनता है तो हम इसको ओब्लिक सेक्शन बोलेंगे। It is a obviously at the principal normal n cap to the normal section is parallel to the surface normal n cap. ठीक है, समझ आ गया? ये एक डेफिनेशन है छोटी सी, आप इसको याद कर लो। ओके, नॉर्मल कर्वेचर जो वो क्या होता है देखना। If R equal to R U V is a surface and P is a point on the surface, if R equal to R S is a curve passing through the point P, then the components of curvature vector R double dash. The direction of surface normal is defined as normal curvature of at point P. For an example अपन बात करें तो K N equal to R double dash dot N cap, where N cap surface normal vector. ठीक है, यहाँ पर जो एन कैप है ये क्या है, सरफेस नॉर्मल वेक्टर होगा। ठीक है, तो ये वाला डेफिनेशन जो आपको याद रखनी है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, और इन्हीं दो डेफिनेशन को आप में लेते हुए अपन इस थ्योरम को जो यहाँ पर सोल्व करेंगे। तो बढ़ते हैं अपने थ्योरम की तरफ।
सो, अब अपन क्या करते हैं, अपनी थ्योरम को यहाँ पर प्रूफ करते हैं। तो यहाँ पर आप एक डायग्राम जो है वो देख रहे होंगे, डायग्राम में कोई भी मिस्टेक जो यहाँ पर नहीं की गई है। थोड़ा सा इसको डायग्राम ग्रो करते टाइम में हाथ इधर उधर हो जाता है तो ये थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा आपको लग सकता है, बाकी मेरे ख्याल से ये ठीक है। ओके, तो यहाँ पर ये जो डायग्राम आप इसको इस तरीके से देख रहे होंगे, ये क्या है, एक आपने तबला देखा, तबला है ना, ठीक वैसे ही उसी की आकार का एक ड्रम यहाँ पर बना हुआ है और उस ड्रम में कुछ ये प्लेटें जो हैं यहाँ पर रखी गई हैं। ठीक है, यहाँ पर ये कोई नॉर्मल सेक्शन है, इस वाले सेक्शन को हम ओब्लिक सेक्शन बोलेंगे। ये कोई डायरेक्शन एन कैप है और ये कैपिटल एन कैप है, और यहाँ पर एक टेंजेंट आपको दिख रही होगी जिसकी जो वैल्यूज है वो डी यू और डी वी है। ठीक है, यहाँ पर ये कोई बिंदु ओ है। इसमें हमने किस किस प्रॉपर्टी का यहाँ पर इस्तेमाल किया है उसके बारे में अपन यहाँ पर देख रहे हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले अपन देखेंगे कि let if R equal to R U V is a surface, यानी कि R equal to R U V क्या है, एक सरफेस है, and P is a point on the surface. ठीक है, यहाँ पर कहीं पर कोई पॉइंट पी होगा, तो ये क्या है, इस पॉइंट का सरफेस है। And there are two section, there are two section, section कौन कौन से हैं, oblique section and normal section. ठीक है, इन द सेम डायरेक्शन, इसी डायरेक्शन में। Then D U and D V, उनकी वैल्यू क्या है, डी यू और डी वी है। इसके अलावा हमने माना कि let R double dash be a curvature vector at point P. R double dash क्या है, कर्वेचर वेक्टर है किसी बिंदु पी के ऊपर on the oblique section, then R double dash equal to K N होगा। ओके, जहाँ पर ये जो के है इसका, इसको क्या बोलते हैं, कर्वेचर ऑफ ओब्लिक सेक्शन। ठीक है, स्मॉल एन कैप जो इसको बोलते हैं principal normal vector at point P, और कैपिटल एन कैप जो ये क्या होता है, surface vector at point P होता है। तो यहाँ से एक चीज़ जो है वो क्लियरली आपको नज़र आ रही होगी कि एन कैप जो है ये unit principal vector normal vector for normal section at point P होगा, यानी कि normal vector and normal section की जो वैल्यू है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। थीटा यहाँ पर एंगल की बात की गई है, if theta be the angle between oblique section and normal section at point P. यदि थीटा जो है वो क्या है, ओब्लिक सेक्शन और नॉर्मल सेक्शन के बीच का अगर कोई एंगल है थीटा, तो यहाँ पर ये जो ओब्लिक सेक्शन है इसको हमने स्मॉल एन कैप से डिनोट किया है, कैपिटल एन से हमने नॉर्मल सेक्शन को यहाँ पर डिनोट किया है। तो यहाँ पर सिर्फ इसकी वैल्यू रखी है हमने, ये जो ओब्लिक सेक्शन यहाँ पे आपको नाम दिख रहा है इसकी वैल्यू हमने ये एन स्मॉल एन कैप रखी है, और जो नॉर्मल सेक्शन है इसकी वैल्यू हमने कैपिटल एन यहाँ पर रखी है।
देन यहाँ हमें क्या मिलेगा, cos theta equal to small N cap and capital N cap. इसको हमने कोई नाम दे दिया equation number first. Okay, and R double dash equal to K dot N, ये तो था ही, हमने माना था पीछे। ओके, बट यहाँ पर एक चीज़ है कि कर्वेचर वेक्टर जो है वो क्या होता है, R double dash equal to D T upon T S, और इसकी वैल्यू होती है के डॉट एन कैप। ठीक है, के इक्वल टू के एन होता है तो एन कैप इक्वल टू क्या हो जाएगा, यानी के से यहाँ से N, N small N cap equal to क्या हो जाएगा, के कैपिटल एन कैप हो जाएगा। सो दैट यहाँ से हम क्या बता सकते हैं कि R double dash equal to K N cap equal to K capital N cap. Okay, यहाँ पर हम क्या करेंगे, taking dot product both side N cap. यहाँ पर इस पर क्या कर देंगे, दोनों साइड हम डॉट प्रोडक्ट लगाएंगे तो R double dash N cap equal to K N dot capital N cap. इसको हमने कोई नाम दे दिया इक्वेशन नंबर टू, और इक्वेशन नंबर फर्स्ट में इक्वेशन नंबर टू की वैल्यू रखेंगे, देन हमें मिलेगा R double dash dot N cap equal to K cos theta. यहाँ से इसकी वैल्यू क्या हमने हमारे पास, इसकी वैल्यू है के एन, है ना, इसकी वैल्यू हमारे पास के एन है, तो यहाँ से हो जाएगा के कोस थीटा। और यही हमसे क्या पूछा था, पूछा गया था विच इज रिक्वायर्ड रिजल्ट। ठीक है, तो थ्योरेटिकल पार्ट था, समझ नहीं आया तो आप इसको रट लेना, पर ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थ्योरम है, इसलिए आपको इसको करना ज़रूरी है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक अपने ख्याल रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।